अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखेंगे जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में आपको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो लॉजिकली चीज़ों को डील करना है, ज़्यादा इमोशनल नहीं होना, ज़्यादा सेंटिमेंटल नहीं होना। और देखिए इसके लिए सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो हो सकता है पीछे आप बहुत इमोशनल हो रहे थे, सेंटिमेंटल हो रहे थे और इसी वजह से आप हर्ट हो रहे थे, या फिर कोई भी और रीज़न रह सकता है, लेकिन कहीं आप ऐसा कर नहीं पा रहे हैं। यानी कि कुछ टाइम के लिए या स्टार्टिंग जुलाई के लिए हो सकता है कि आप लॉजिकली चीज़ों को डील करें, बट डीपर लेवल के लिए ऑब्स्टिकल्स का कार्ड कहता है कि ऐसा करने में आपको बहुत मुश्किल हो रही है। और हम सब जानते हैं कि कैंसेरियंस आपका बेसिक नेचर होता ही है बहुत लविंग, केयरिंग, नर्चरिंग, और आप बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल होते हैं। और यहाँ पे मून का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि इमोशंस आपको ओवर पावर कर रही हैं, आप नहीं अपनी इमोशंस को कंट्रोल कर पा रहे हैं। और कहीं इसीलिए देखिए बहुत एक कंफ्यूजन भी रहती हुई दिख रही है। यहाँ पर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि हार्ट और माइंड की एक जंग रहती हुई दिख रही है। लॉजिकली डील करना चाह रहे हैं चीज़ों को लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, दिल दिमाग पे हावी हो रहा है।
और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी द रनर गोस्ट का कार्ड कहता है कि मन ही मन आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि बस सब कुछ छोड़ छाड़ के आप कहीं गायब हो जाएं, आप कहीं डिसअपियर हो जाएं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में ये एक फियर है कि कहीं आपके Partner ना एकदम से you know गायब हो जाएं। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। या तो आपका अगेन मैं कहूँगी गायब होने का, डिसअपियर होने का मन कर रहा है, या Partner गायब ना हो जाए इस चीज़ का एक डर है, और इसीलिए एक फियर, इनसिक्योरिटी या फिर कंफ्यूजन आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप गायब हो रहे हैं। कितनी बारी होता है ना मन में बहुत सारे थॉट्स चलते हैं, बहुत सारी हमारे मन में फीलिंग्स होती हैं, लेकिन हर फीलिंग पे हम एक्शन नहीं लेते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी ऐसी एनर्जीज़ में आप रह रहे हैं, कुछ हो सकता है कि इसी से रिलेटेड एक्शन ले रहे हैं, कुछ हो सकता है सिर्फ इसके बारे में सोच रहे हैं। और कहीं एंड जुलाई के लिए द फूल का कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा you know एक गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है एंड जूल में, एंड जुलाई में सॉरी, कि अब जो भी होगा ना देखा जाएगा। ना तो आप बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में प्लानिंग करना चाह रहे हैं, ना ही जो पास्ट में हुआ उसके ऊपर फोकस करना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई अभी जो मोमेंट है ना इसको एंजॉय करो। और इन द प्रोसेस आपकी थोड़ी सी अगर इमेच्योर एनर्जीज रहें तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। आप केयर फ्री होना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन द प्रोसेस केयरलेस अपने आप को होता हुआ पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए थोड़े से रिस्क ले रहे हैं, थोड़ा सा बिना सोचे समझे आप चीज़ों को एंड जुलाई में कर सकते हैं। और डीपर लेवल के लिए आई विल फाइंड यू का कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई you know जो भी होगा अल्टीमेटली आप अपने Partner के साथ ही होंगे, ultimately you both will be together, मतलब आप दोनों ही साथ होंगे। और इसीलिए शायद थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी आप केयरलेस हो रहे हैं, केयर फ्री हो रहे हैं, या फिर you know too much हो रही हैं चीज़ें, और आपको एंड जुलाई में लग रहा है कि भाई you know Partner तो कहीं जाएंगे नहीं, Partner तो मेरे साथ ही रहेंगे। तो कहीं ना कहीं अभी अगर नहीं कुछ चीज़ों को करने का मन कर रहा, कहने का मन कर रहा, या फिर नहीं बहुत डेडिकेटेडली या कमिटेड तरीके से रहने का मन कर रहा, तो अभी बस you know going with the flow वाली एनर्जीज में रहो, ऐसी आपकी एनर्जीज रह सकती हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे एस ऑफ मटेरियल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner आपके साथ एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं, और नई बिगनिंग सिर्फ बातों में नहीं, सिर्फ वर्ड्स में नहीं, कॉन्क्रीट लेवल पे, प्रैक्टिकल लेवल पे नई बिगनिंग चाह रहे हैं। यानी कि मैरिज चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, इंगेजमेंट चाह रहे हैं, या फिर लॉन्ग टर्म आपका साथ चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कैंसेरियंस आपको वो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट दे रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आपसे लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाह रहे हैं। और आपके लिए यहाँ पे फूल का कार्ड कहता है कि शायद स्पेसिफिकली एंड जुलाई में या जुलाई मंथ में आप इस कमिटमेंट के लिए उतने रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। रीज़न सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे, लेकिन यहाँ पे द मून का कार्ड कहता है आप बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं।
और आपके अपने खुद कुछ फियर्स हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं। और डीपर लेवल के लिए सीक्रेट्स गॉसिप का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो आपके Partner को थोड़ा सा एक डर है कि भाई आपका Relationship के बारे में सबको ना पता लग जाए, यानी कि वो इस Relationship को सीक्रेट कर रखना चाह रहे हैं, या फिर उनको ऐसा लग रहा है कि भाई इस Relationship के बारे में लोग कहीं गलत बातें बाहर ना करें, या फिर आपके कुछ सीक्रेट्स या तो वो अननोइंगली अनइंटेंशनली आउट कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम बड़े परेशान होते हैं तो अपने किसी लव्ड वन से अपने Relationship को शेयर कर लेते हैं, ये भी हो सकता है। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, यहाँ पे सीक्रेट्स गॉसिप का कार्ड कहता है कुछ सीक्रेट्स को लेकर गॉसिप ना हो जाए, या तो ऐसी उनकी फीलिंग है या फिर अननोइंगली अनइंटेंशनली वो गॉसिप कर रहे हैं, और कुछ के लिए ये भी हो सकता है नोइंगली गॉसिप कर रहे हैं। और देखिए इसके लिए सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कहीं three of swords and the hunter के कार्ड्स कहते हैं कि वो किसी चीज़ को लेकर बहुत हर्ट महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए भी हो सकता है पीछे बहुत हर्ट महसूस कर रहे थे और कहीं मिड जुलाई में उसमें से खुद को बाहर निकाल रहे, निकालना चाह रहे हैं, निकाल रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है डीप इस हर्ट वाली एनर्जीज में जा रहे हैं। और हंटर का कार्ड कहता है आपको परस्यू करना चाहते हैं, आपको चेज करना चाहते हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे अगेन कोई चीज़ उनको बॉदर कर रही है और उस तरीके से हो सकता है एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें। यहाँ पे इंटरनल सफरिंग एडिक्शन का कार्ड कहता है कि मन ही मन बहुत सफ़र कर रहे हैं, सफ़र इन द सेंस परेशान हो रहे हैं, मायूस हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और उनको ऐसे लग रहा है कि उनको आपकी आदत पड़ गई है और इसीलिए, या फिर otherwise queen of wands reverse का, का कार्ड कहता है कि या तो over you know action initiatives ले रहे हैं, ओवर करेजियसली बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर करेजियसली बोल्डली चीज़ों को डील करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जो भी आपकी एनर्जीज हों, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हों, गार्जियन एंजल का कार्ड कहता है कि आप दोनों को ही ऐसी फीलिंग होती है कि भाई आपके Partner आपके गार्जियन एंजल हैं। जैसे होता है ना गार्जियन एंजल से कनेक्ट करके आप एक सुकून महसूस करते हैं, आपको ऐसे लगता है आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, कोई टेंशन स्ट्रेस होती है तो वो भी कहीं आपको बॉदर नहीं करती है। तो कहीं ऐसी सी फीलिंग आपको आपके Partner के साथ, आपके Partner को आपके साथ महसूस होती है। तो कहीं एक अगेन कहूँगी गार्जियन एंजल वाला कनेक्शन या फीलिंग आप लोग एक दूसरे के साथ महसूस करते हैं और शायद इसीलिए देखिए कुछ इश्यूज मसले तो हैं, लेकिन यहाँ पर फाइव ऑफ वॉइसेस रिवर्स का कार्ड कहता है उनको इग्नोर करके जो चीज़ें अच्छी हैं इस Relationship में उस पे आप दोनों फोकस करना चाह रहे हैं। थोड़ा सा अपनी एनर्जीज में एंड जुलाई में या जुलाई मंथ में शिफ्ट करते हुए दिख रहे हैं, एक you know positive frame of mind के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, चीज़ों को सॉल्व करना चाह रहे हैं।
अगेन इसके बावजूद आप दोनों इंडिविजुअल लेवल पे जो भी महसूस कर रहे हो, बट you know collective या you know दोनों की जो कॉम्पोजिट एनर्जीज हैं उसमें पॉजिटिवली जो चीज़ें अच्छी हैं Relationship में उस पर फोकस करके चीज़ों को बेटर करना चाह रहे हैं। और यहाँ पर द एम्परर का कार्ड कहता है चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत सिस्टमैटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके, तरीके से चीज़ों को करना भी चाह रहे हैं एंड एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी लाना चाह रहे हैं या फिर आ रही है। अंडर द स्पेल का कार्ड कहता है इसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी हो सकता है कि आप दोनों को ही ऐसे लगता है कि जैसे you know partner का एक जादू सा है, एक स्पेल है, Partner के अलावा किसी चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते हैं, Partner के अलावा किसी और चीज़ पे के बारे में सोच नहीं पाते हैं। और जब Partner नहीं होते हैं तो फिर इतना एक उनके थॉट्स, उनका एक नशा, I don't know is the right word, but एक मैजिक रहता है कि फिर किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न रह सकता है कि आप लोग जो भी चीज़ें सही हैं उन पे फोकस कर रहे हैं, जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, या अगर आपसे कोई गलती हुई, मिस्टेक हुई, या आपके Partner से कोई गलती मिस्टेक हुई, उसको नज़रअंदाज करके जो चीज़ें ठीक हैं उन पे फोकस करके चीज़ों का अपना चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर कहीं चीज़ों को बेटर करना चाह रहे हैं, सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ कैंसेरियंस और उनके Partner बैठ के कुछ रूल्स भी बनाएं Relationship के लिए कि भाई होता है ना कभी-कभी हम बोलते हैं कि आ, दिन में एक बारी ज़रूर बात करेंगे या हफ्ते में एक बारी ज़रूर मिलेंगे। मैं ये नहीं कह रही कि आप ऐसा कर रहे हैं, बट इस तरीके से you know जिस भी लेवल पे आपका Relationship है, जो भी आपके Relationship की एनर्जीज़ हैं, उसके हिसाब से अगेन कुछ कैंसेरियंस और उनके Partner कुछ रूल्स भी बना सकते हैं। तो ऑल इन ऑल देखें जुलाई मंथ अगर हम आप दोनों के कॉम्पोजिट एनर्जीज देखें ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। इंडिविजुअल लेवल पे कुछ कुछ इश्यूज, कुछ कुछ हर्ट आप दोनों ही महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए पॉजिटिवली अगर चीज़ों को डील करेंगे तो जुलाई मंथ को और बेहतर कर पाएंगे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।